हाय एवरीवन, तैयारी कैसे चल रही है आप सबकी? आई होप कि अच्छी चल रही होगी। अगर आपने नोट्स बनाया है तो तो दोस्तों फ़र्स्ट चैप्टर हम आपको कंप्लीट करा चुके हैं। अगर आपने उसका नोट्स बनाया है तो बना तो अच्छी बात है, अगर नहीं बनाया तो हमारे वीडियो को देखिए और उसका नोट्स बनाइए, वीडियो को पढ़िए, समझिए, तभी आपको फ़र्स्ट चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आएगा। हम आपको पहले फ़र्स्ट चैप्टर कंप्लीट कराने के बाद उसके क्वेश्चन भी बता चुके, आप उन दोनों को रिवाइज कर लीजिए अच्छे से, क्योंकि आज आपका सेकंड चैप्टर स्टार्ट होने वाला है जिसका नाम है सूचना स्थानांतरण चक्र। जी हाँ, सेकंड चैप्टर सूचना स्थानांतरण चक्र, आज हम इसके बारे में आपको बताने वाले हैं। सो दोस्तों फिर से आप अपनी कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, वीडियो को ध्यान से देखिए और हमारे हम जो बोल रहे हैं उसको सुनते हुए चलिए। कहीं कहीं पे आपको नोट करने की जरूरत पड़ सकती है, आप उसको नोट कीजिए, समझिए, वीडियो को ध्यान से देखिए। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला टॉपिक है, पहला जो दूसरा जो चैप्टर है उसका पहला टॉपिक है सूचना स्थानांतरण चक्र। यानी कि सूचना, पहले ये जान जाए कि सूचना स्थानांतरण चक्र क्या होता है, किसे कहते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसके बारे में हम आपको ये बता दें कि सिंपल सा सिंपल सा जो है इसका वर्ड है सूचना स्थानांतरण चक्र। जैसा हमने आपको पहले बताया कि टॉपिक को तोड़ तोड़ के पहले एक एक वर्ड का मतलब समझिए, आपको ऑटोमेटिक सारी सारी चीजें समझ में आ जाएगी। सो यहाँ पे सूचना, जैसा कि आप पहला चैप्टर ही था सूचना, सूचना का सूचना समझ के आप स्थानांतरण समझ जाइए, फिर चक्र समझ जाइए। तो इसका मतलब क्या है कि जैसे तीनों को अगर हम मिक्स करें तो इसका मतलब स्थानांतरण का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक, चक्र मतलब जो घूमता है, और सूचना तो जानकारी ही है। तो इसका सिंपल वे में अगर हम आपको बोले तो इसको आप ये कह सकते हैं कि सूचना के उपभोक्ताओं में उनकी आवश्यकता की पूर्ति हेतु सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान पर उपयोग हेतु संप्रेषित करना सूचना का स्थानांतरण कहलाता है। सूचना स्थानांतरण उन प्रक्रियाओं की श्रृंखला से निर्मित होता है जो ज्ञान की लघु इकाई सूचना को उपयोग करने योग्य बनाती है। जी हाँ दोस्तों, ये था सूचना स्थानांतरण चक्र का मतलब। अब अब आपको जैसे लिखना होगा, आप उसको नोट अगर करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। एग्जाम में हम लोग ऐसे ही लिखते हैं। जी मैं बोल रही हूँ, आप नोट करते हुए चलिए। सूचना स्थानांतरण चक्र शब्दावली का सर्वप्रथम प्रयोग विशमैन महोदय ने वर्ष 1972 में किया था। सूचना स्थानांतरण चक्र से तात्पर्य सूचनाओं के चक्रीय रूप में स्थानांतरण से है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी सूचना की उपयोगी उप, उसका सदुपयोग करने हेतु सामाजिक संरचना के सदस्यों तक स्थानांतरित किया जाता है। चूंकि सूचना का इस्तेमाल उसके प्रयोगकर्ताओं के बीच में होता है, अतः उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु चक्रीय रूप में सूचनाओं के संप्रेषण को सूचना स्थानांतरण चक्र कहा जाता है। तो ये था दोस्तों सूचना स्थानांतरण चक्र का अर्थ और परिभाषा। अब हम ये जानेंगे कि सूचना चक्र के उद्देश्य क्या है। तो दोस्तों आप पहले हम आपको आप हेडिंग जो है आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, सूचना स्थानांतरण चक्र के उद्देश्य। अब हम इसका मतलब जानते हैं।
इसका जो पहला टॉपिक है, सूचना स्थानांतरण चक्र का उद्देश्य क्या है, मतलब एम क्या है इसका, अब ये जान जाइए। पहला जो है, सूचना स्थानांतरण चक्र से सूचनाएँ नित्य प्रतिदिन अद्यतन होती रहती हैं। दूसरा है, सूचना स्थानांतरण चक्र सूचनाओं के वरीयता क्रम को निर्धारित करता रहता है। तीसरा है, सूचना स्थानांतरण चक्र के प्रत्येक स्तर का बेहतर इस्तेमाल होता है और विश्लेषणोपरांत नए नए विचारों का आगमन होता है। चौथा है, सूचना स्थानांतरण चक्र से सूचनाओं का प्रसार कई दिशाओं में होता है, अतः इससे लाभान्वित होने वाले लाभों की संख्या भी ज्यादा रहती है। पांचवा है, सूचना स्थानांतरण चक्र से उपभोक्ताओं को वांछित सूचना की त्वरित एवं उपयुक्त आपूर्ति होती है। तो ये था सूचना स्थानांतरण चक्र का उद्देश्य। अब हम ये जानेंगे कि सूचना स्थानांतरण चक्र की प्रक्रिया क्या है। सो दोस्तों नोट कीजिए, सूचना स्थानांतरण से अर्थ सूचना के उपभोक्ताओं में उनकी आवश्यकता की पूर्ति हेतु सूचना का एक स्थान से दूसरे स्थान को उपयोग हेतु संप्रेषण करना है। इस कार्य में सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया के विभिन्न चरण आते हैं, जैसे सूचना का सृजन, सूचना का संकलन, सूचना का संग्रहण, सूचना का संप्रेषण, सूचना की पुनर्प्राप्ति एवं सूचना का उपयोग। इन सब माध्यमों से सूचना अपने गंतव्य तक की बेहतर यात्रा करती है और परिणाम सकारात्मक रूप से नजर आते हैं। ये था सूचना स्थानांतरण चक्र की प्रक्रिया। अब हम जानेंगे सूचना का सृजन क्या होता है। तो दोस्तों हेडिंग है सूचना का सृजन। इसके अंतर्गत नोट कीजिए आप सभी, सृजन के अंतर्गत प्रत्येक सूचना का एक सृजन स्थल होता है जिसकी यथार्थता सृजन बिंदु की यथार्थता पर निर्भर करती है और सृजन बिंदु किंतु कितनी प्रभावित प्रभावकारी रख, रखता है, यह तथ्य सूचना के सृजन में उतना ही महत्व रखता है। यह था सूचना का सृजन। अब जानते हैं सूचना का संकलन क्या होता है। सूचना का संकलन, सूचना का संकलन संकलनकर्ता की वृद्धि भत्ता एवं उसकी अनुभवशीलता पर निर्भर करता है। सूचना का संकलन न केवल विषयों को की आसान उपलब्धता से संभव होता है, वरन उपलब्ध सूचना की प्रभावशीलता पर भी निर्भर करता है। सूचना न केवल अकाउंट एवं प्रभावकारी होनी चाहिए, बल्कि उसका सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक महत्व भी जरूरी होता है। ये था सूचना का संकलन। अब हम जानेंगे सूचना का संग्रहण। जी हाँ, सूचना का संग्रहण। अब इसके बारे में जान जाइए। सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत सूचना का संग्रहण बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही संग्रहण जो है सूचना के अंतर्गत बहुत ही मुख्य है, क्योंकि सूचना की जरूरत कभी भी कहीं भी पड़ सकती है, अतः संग्रहण की जरूरत महसूस होती है। सूचना के संग्रहण में संग्रहण स्थल की गुणवत्ता व संरक्षण की क्षमता का भी ख्याल रखा जाता है। चूंकि सूचना न केवल देश के आंतरिक भागों में बल्कि बाह्य भागों में भी प्रभावकारी भूमिका निभाती है, अतः संग्रहण पर विशेष तौर से ध्यान दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, सूचना में संग्रहण का बहुत ही महत्व है। अब हम जानेंगे सूचना का संप्रेषण। सूचना का संप्रेषण क्या है?
संप्रेषण की गुणवत्ता मुद्दे की प्राथमिकता एवं उच्च परकता को निर्धारित करती है। अक्सर देखने सुनने को मिलता है कि अमुक सूचना के संप्रेषण से अमुक समस्या का उद्भव हो गया और अमुक सूचना के संप्रेषण से अमुक समस्या का निदान मिल गया। अतः सूचना का संप्रेषण अत्यधिक महत्वपूर्ण बिंदु माना जाता है, खासतौर पर जब कोई अति संवेदनशील मुद्दा प्रकाश में हो। अब अब हम जानेंगे सूचना की पुनर्प्राप्ति। सूचना की पुनर्प्राप्ति क्या है? सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया के अंतर्गत प्रत्येक चरण में सूचना की पुनर्प्राप्ति होती है, लेकिन यह पुनर्प्राप्ति उन तत्कालीन सूचना की महत्ता को द्विगुणित करने में मददगार होती है। असली सूचना की पुनर्प्राप्ति तो तब मानी जाती है जब सूचना चक्र पूरा हो जाता है, क्योंकि उस समय एक असल बिंदु एक असल बिंदु असल तथ्य पर पहुँचने का समय होता है। वस्तुतः तो प्राप्त हुई सूचना काफी संभावनाओं से भरी होती है और उसमें सुधार के पर्याप्त मौके भी होते हैं। ये था सूचना की पुनर्प्राप्ति। अब हम जानेंगे सूचना का उपयोग। आप लोग नोट कर रहे हैं ना दोस्तों, मैं बार बार बोल रही हूँ, कॉपी पेन लेके बैठी, मैं जो बोल रही हूँ उसको नोट बनाते चलिए, आपको आगे के लिए बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं सूचना का उपयोग। इसको भी नोट कीजिए। कोई भी सूचना हर हाल में महत्वपूर्ण होती है। सूचना के उपयोग की महत्ता इसी तथ्य से प्रतीत होती है। यह किसी भी समाज में एक कौतूहलपूर्ण माहौल का निर्माण करती है। कोई भी समाज हो, संगठन हो, देश हो, इकाई हो, उसे सूचना की उपयोगिता मालूम होती है। तो सो दोस्तों, आम भाषा में आप ये भी कह सकते हैं कि सूचना एक अहम भूमिका के रूप में महसूस की जाती है, चाहे वो विकास परक कार्य हो, चाहे वो क्रांतिकारी गतिविधियाँ हो, क्योंकि पुस्तकालय विज्ञान जो है, पुस्तकालय विज्ञान में सूचना पुनर् सूचना स्थानांतरण चक्र एक एवं प्रक्रिया में सूचना के उपयोग के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण स्थल के रूप में कार्यकारी होता है। जी हाँ, पुस्तकालय विज्ञान में सूचना का उपयोग बहुत ही ज्यादा होता है और इस प्रकार सूचना स्थानांतरण उन प्रक्रियाओं की श्रृंखला से निर्मित होता है जो ज्ञान की लघु इकाई सूचना को उपयोग करने योग्य बनाती है। लघु इकाई मतलब एक छोटी, एक छोटी सी भी सूचना, एक छोटी सी भी सूचना बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, चाहे वो पुस्तकालय का क्षेत्र हो, चाहे वो आम जनता के भाषा में कहा जाए कि ऐसी आम तौर पे हो। तो दोस्तों, इससे ये समझ में आया कि सूचना कितना ही इम्पोर्टेंट है और इसका मतलब जानना बहुत ही जरूरी है। तो हम आपको जो भी बताते चल रहे हैं उसको ध्यान से सुनिए। दोस्तों, ये ये था अभी सेकेंड चैप्टर का ये पार्ट वन है, क्योंकि अभी और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया। अभी इसके बाद जो स्टार्ट होगा वो होगा सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया। इसके अंतर्गत हम आपको जो बताएँगे वो होगा सूचना उत्पादन क्या है, उसके स्रोत क्या हैं।
फिर जो है उसके नेटवर्क क्या है, विशिष्ट पुस्तकालय क्या है, सूचना उत्पादन प्रक्रिया क्या है, सूचना संकलन क्या है, सूचना भंडारण क्या है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो अगर हम अभी बता देंगे सारा तो आप, आपको समझने में भी दिक्कत होगी, हो सकता है सर के ऊपर से भी चला जाए, क्योंकि एक साथ सारी चीज़ें समझा दो तो सारी चीज़ें हौच पौच हो जाती हैं। तो दोस्तों हम इसलिए हम आपको इसको दो सेशन में करके ला रहे हैं आपके सामने वीडियो, एक Part A एक पार्ट बी करके, ताकि आपको, हमें आपको समझाने में भी आसानी रहे, आपका ज़्यादा समय भी ना लगे, आपको बोरिंग भी ना महसूस हो और आप एकदम एकदम जो है दिमाग लगा करके एकदम मस्ती से आप पढ़ाई करते हुए चलिए। सो दोस्तों ये था Part A. Part A के अंतर्गत इतना था। अब हम जो आपके सामने कल जो दूसरी वीडियो लेकर आएँगे वो होगी पार्ट बी, उसके अंतर्गत सूचना स्थानांतरण प्रक्रिया जो ये मेन टॉपिक है इसके इसके बारे में हम शुरू करेंगे। इसके अंदर जो भी जानकारी हम आपको वो देंगे, तब आपका सेकेंड चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम आपको इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन देंगे जो कि आप एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। सो दोस्तों हमारे आज के वीडियो को और जो वीडियो हम बनाते चलो सारे वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, नोट बनाइए, पॉज कीजिए, समझिए। आपको जो ना समझ में आए या जो टॉपिक आप डिटेल में चाहते हैं आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछिए हमसे, हम आपको उसकी पीडीएफ फाइल आपको दे देंगे ताकि आपको उसको समझने में आसानी हो। सो दोस्तों हमारे साथ बने रहिए, हम आपको प्रतिदिन हम आपको इसी तरह से चैप्टर बता के आपका थर्टी वन चैप्टर हम कंप्लीट कराएंगे। सो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।